नमस्कार, बीबीसी हिंदी के साथ आज पश्चिम बंगाल कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी, जो कि स्टेट की भी जिम्मेदारी है इनके कंधों पर और प्लस लोकसभा में कांग्रेस के नेता भी हैं। सर, आपके ऊपर तो दो दो जिम्मेदारियां हैं। पश्चिम बंगाल में कांग्रेस लगभग चार दशक से ज़्यादा वक्त से सत्ता से बाहर है। इस बार आपकी तैयारी जो है वो दो हज़ार सोलह और दो हज़ार उन्नीस के जैसी ही लग रही है। दो हज़ार सोलह और दो हज़ार उन्नीस में ये जो अलायंस था आपका सी पी एम के साथ, ये नाकाम रहा, लेकिन फिर भी आपने उसी को रिपीट किया, कोई खास वजह है?
दो हज़ार सोलह साल में हम लोग जरूर गठबंधन किया था, चुनावी गठबंधन। दो हज़ार उन्नीस में सी पी एम पार्टी के साथ हमारे पार्टी के कोई चुनावी गठबंधन नहीं हुई थी, अलग अलग लड़े थे हम लोग। ये सही है कि ममता बनर्जी पिछले दो हज़ार सोलह साल में भारी बहुमत से सत्ता पे आई थी, लेकिन दो हज़ार सोलह साल में आज की तारीख जैसे सियासी माहौल नहीं थे। आज आम लोगों के अंदर सत्तारूढ़ पार्टी के खिलाफ क्रोश, शिकायत, नाखुशी जिस तरह बंगाल में छाए हुए हैं, हमें लगता है कि आम लोगों के अंदर एक नया भावना पैदा हुई है
ये
कि दोबारा कांग्रेस और लेफ्ट पार्टी को क्यों ना समर्थन किया जाए।
अच्छा अधीर साहब, दो हज़ार उन्नीस में ऐसा क्या हो गया था कि BJP को इतनी ज़्यादा बढ़त मिल गई? बंगाल में BJP को लोग क्यों पसंद कर रहे हैं?
बंगाल में सियासी ध्रुवीकरण की राजनीति ममता बनर्जी शुरू की थी, BJP पार्टी को मौका मिला। जब ममता बनर्जी बंगाल में कम्युनिस्ट पार्टी, कांग्रेस पार्टी को बंगाल के जमीन से खत्म करने के लिए सारे दहशतगर्द की राजनीति की, हिंसा की राजनीति की, धीरे धीरे कांग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी बंगाल में कमजोर पड़ गई।
हम्म
जब बंगाल में BJP धर्मनिरपेक्ष पार्टी की हैसियत से कांग्रेस और लेफ्ट पार्टी की कमजोरी दिखने को मिला, BJP पार्टी उस उसी हालात को फायदा लेते हुए, उसी मौके को फायदा लेते हुए बंगाल की जमीन पे घुस गए। ममता बनर्जी की BJP के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाई, BJP के खिलाफ एक लफ्ज नहीं निकाली। उनकी सारे दहशतगर्द, उनकी सारे हिंसा कांग्रेस और लेफ्ट पार्टी को खत्म करने में उन्होंने लगाया।
तो ऐसा तो सर आपके राज्यों में भी हुआ जहां आप, ऐसा तो आपके राज्यों में भी हुआ जहां आपकी सरकार थी, मध्य प्रदेश में हुआ, गुजरात में हुआ, राजस्थान में हुआ।
BJP को अठारह सीट अठारह सीट से मिला हुआ।
तो ये केवल ममता को दोष देना सही नहीं।
मैं दोष नहीं देते, यहाँ जिसलिए हुआ यही कह रहे हैं।
हम्म
ये बंगाल सारे हिंदुस्तान में ये जो सांप्रदायिक ध्रुवीकरण होते हैं, सांप्रदायिक ध्रुवीकरण के असर तो धर्मनिरपेक्ष पार्टी पर तो होते ही हैं, ये नई बात क्या है। लेकिन सांप्रदायिक ध्रुवीकरण के खिलाफ हम सबको मुकाबला करना पड़ेगा, यही हम सब सीख सीखते हैं, ये हम सबको देखने को मिलता है अभी। इसलिए सारे हिंदुस्तान के सारे धर्मनिरपेक्ष पार्टी आज नहीं तो कल एकजुट होकर ये सांप्रदायिक BJP के खिलाफ अपना जंग छेड़ेगी। सांप्रदायिक राजनीति के लिए हमारे हानि हुए हैं। सारे हिंदुस्तान की धर्मनिरपेक्ष जो भावना ये खत्म होते जा रहे हैं, हिंदुस्तान की सभ्यता खत्म होते जा रही है, हिंदुस्तान की संस्कृति खत्म होते जा रही है। ये हम सबको भुगतना पड़ेगा, हम सबको ये हथरास देखना पड़ेगा, उन्नाव देखना पड़ेगा, हम सबको देशद्रोही कौन और देशभक्त कौन, इस बीच में हम सबको घूमना पड़ेगा, आपको, मेरे को, सबको। आज जिसको लगता है कि बड़ी अच्छा हो रहे हैं, दू, दूसरे दिन उसको रोना पड़ेगा। ये हिंदुस्तान के जरूर ये हालत आएगी, ये मैं कह सकता हूँ।
जिसे सांप्रदायिक राजनीति कही जा रही है, उससे मुकाबला करने के लिए चंडी पाठ करना, अपनी जाति बताना, खुद को ज़्यादा हिंदू साबित करना, आपके rahul gandhi के बारे में कि जनेऊ दिखाना, मैं ब्राह्मण हूँ, मेरा गोत्र दत्तात्रेय, ये सारी बातें आती है तो लगता नहीं कि सांप्रदायिक राजनीति का मुकाबला इस हथियार से हो पाएगा।
नहीं नहीं, हथियार नहीं, कभी कभी सांप्रदायिक राजनीति के चलते बंगाल के सी एम साहब को चंडीपाठ की बात होते करना पड़ता है। कोई कोई कहते कि rahul gandhi कोई धर्म नहीं मानते, इसलिए उनको दिखाना पड़ेगा मैं धर्म मानता हूं, मैं शिव भक्त हूं, लेकिन मेरा जो शिव भक्ति, वो शिव भक्ति सारे दुनिया को हमारे रिश्तेदार मान के चलना सिखाते हैं। यही हमारा शिव भक्ति है। मोदी जी जैसे शिव भक्ति, राम भक्ति हमारे नहीं है। हम जरूर राम भक्त हूं, हम जरूर शिव शिव भक्त हूं, लेकिन हम राम के साथ रहीम को भी हम मानते हैं, क्योंकि हमारे देश राम, रहीम, जीशु सबका देश है। इसलिए rahul gandhi जी कहते हैं देखो मेरे भी साथ में जेन्यू है, लेकिन मैं धर्मनिरपेक्ष की बात करता हूं। मैं मोदी जी और शाह जी की तरह मैं सांप्रदायिक के बात नहीं करता हूं, शिव भक्त हूं, जेन्यू मेरे पास आए। इसका मतलब ये नहीं, जेन्यू रखने का मतलब ये नहीं कि हमें सांप्रदायिकता की राजनीति करना पड़ेगा। ये दिखाने के लिए rahul gandhi जी को ये कहना पड़ा।
एक तरफ तो ममता बनर्जी ने आपके विधायकों को तोड़ा, करीब तेईस विधायकों को टीएमसी में शामिल कर लिया। अब जब दो फेज के चुनाव हो गए तो वो सोनिया गांधी को पत्र लिख रही हैं, शरद पवार को पत्र लिख रही हैं और विपक्षी नेताओं को पत्र लिख रही हैं, तो क्या वो इस बैटल में बहुत ज़्यादा परेशान दिख रही हैं या फिर उन्हें लग रहा है कि वो चुनाव हारने जा रही हैं?
मुझे तो ऐसा लग रहा है कि वो नैतिकता के आधार पर ममता बनर्जी अपनी तो हार स्वीकार कर ली है और साथ साथ ममता बनर्जी को यह भी एहसास हुई कि हिंदुस्तान में बाकी सारे जो धर्मनिरपेक्ष पार्टियां हैं उन सबको मदद लेते ही वो BJP के खिलाफ लड़ पाएंगी। अच्छा लग रही है मेरे को कि देर तो हुई, लेकिन ममता बनर्जी की अकल में ये आई कि कांग्रेस पार्टी और साथ साथ और दूसरे सारे जो धर्मनिरपेक्ष पार्टियां हैं हिंदुस्तान में, सबको साथ मिलकर ही BJP के खिलाफ जंग लड़ा जाए और जंग लड़के जीतने का उम्मीद जताए।
एक तरफ आप कह रहे हैं पत्र के हवाले से कि ममता हार रही हैं, कल प्रधानमंत्री ने जॉयनगर में कहा कि ममता हार रही हैं, तो ममता को हरा कौन रहा है
नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि संख्या के तौर पर हार गई है, मैंने ये कह रहे हैं कि नैतिकता के आधार पर वो हार गई है। नहीं तो जिस कांग्रेस पार्टी को, जिस कम्युनिस्ट पार्टी को पिछले दस सालों से ममता बनर्जी की पार्टी की हिंसा और दहशतगर्द की शिकार बनना पड़े, वो कांग्रेस पार्टी को आज ममता बनर्जी को सांप्रदायिक ताकतों के खिलाफ लड़ने के लिए एक शक्ति माना जाते हैं, ये देखकर मुझे अच्छा लगता है।
और नैतिकता के आधार पर जीत कौन रहा है?
नैतिकता के आधार पर बंगाल में अगर जीत रहे हैं तो हमारे पार्टी संयुक्त मोर्चा जीत रहे हैं। हो सकता कि हमारे पार्टी की संख्या के बारे में लोगों की मन में दुविधा हो सकते, आप लोग जैसा मीडिया वालों को ये सवाल जरूर आ सकते कि इसका सुविधा किसको होगा, क्योंकि आप दूर दराज गांव में तो नहीं जाते। आज की तारीख पे बंगाल के आम लोगों के अंदर एक सोच पैदा हो रहे हैं कि BJP और टीएमसी पार्टी, दोनों पार्टी मिलकर बंगाल में तहस नहस कर रहे हैं। सांप्रदायिकता की आधार पर चुनाव लड़ने की जो कवायद शुरू किए हैं BJP पार्टी, इनमें बंगाल के अगले दिन बर्बादी के अलावा और कुछ नहीं हो सकता।
इसी पे मैं एक कहना जी
इसलिए आम लोगों को हर दिन ये दोनों पार्टी के बीच जो गाली गलोच की जो होड़ लगी है, ये गाली गलोच की होड़ से बंगाल के आम लोग बचाव के लिए और बंगाल के आम लोग ये देखते हुए कि बंगाल की तबाह होने जा रहे हैं, मुझे लगता है कि संयुक्त मोर्चा मतलब कांग्रेस वाम और लेफ्ट कांग्रेस पार्टी की जो ताकतें, इनके ऊपर भरोसा बढ़ते जा रहे हैं।
जिस सांप्रदायिकता की आप बात अधीर साहब कह रहे थे, मैं कई इलाकों में घूम रहा हूं पिछले दस दिनों से और मैंने महसूस किया है, मैं कल Nandigram में भी था, कि इस बार धार्मिक लाइन पे ध्रुवीकरण हो रहा है मतों का। आप हिंदू इलाके में जाएं, मुस्लिम इलाके में, पूरा जो नैरेटिव सेट किया जा रहा है, मीर जाफर, बेगम ममता, दुर्गा पूजा नहीं होने दी जा रही है, जय श्री राम के नारे, और ये नैरेटिव कहीं ना कहीं लोगों के बीच स्टैब्लिश हो रहा है। आपको नहीं लग रहा है कि अगर ऐसा हो रहा है तो कांग्रेस को नुकसान उठाना पड़ेगा?
आज आप जो कह रहे हैं कि जय श्री राम, आज आप जो कह रहे हैं कि बेगम मिर्जा, ये पहले बंगाल के चुनाव में इस तरीके की लफ्ज़ का इस्तेमाल नहीं हुआ करते थे।
मीर जाफर,
आज ये माहौल बदल रहे हैं और ये माहौल बदलने के लिए BJP पार्टी और सत्तारूढ़ टीएमसी पार्टी आमने सामने ये कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आम लोग बंगाल की इसमें परेशानियां, आम लोगों को इसमें धीरे धीरे नफरत आने लगे हैं। आम लोग ये देख रहे हैं कि बंगाल की जो सृष्टि है, जो कृष्टि है, ये सारे तबाह होते होने जा रहे हैं।
जिस जात पात की बात आप अधीर साहब कह रहे थे, कांग्रेस पर ये आरोप लगता है, इवन कि सी पी एम पर भी और टीएमसी पर भी, कि उन्होंने जात पात का एक बहाना बनाकर जो दलितों के बीच, जो आदिवासियों के बीच और जो पिछड़ी जातियों के बीच प्लस मुसलमानों के बीच जो रिप्रेजेंटेशन आना चाहिए था, जो लीडरशिप आनी चाहिए थी, उनको आपने इग्नोर किया और उसका ये नतीजा है कि BJP ने आइडेंटिटी की पॉलिटिक्स को यहाँ स्टैब्लिश कर दिया।
ये तो BJP के अपनी व्याख्यान होते हैं। आज की तारीख में बंगाल में आप देखिए, हमारा बानवे एम एल ए सीटें कांग्रेस पार्टी, चौंतीस मुस्लिम।
जी
देखो आप, तो कौन कहते हैं?
जी, ये तो आप BJP के प्रेशर में कर रहे हैं
नहीं नहीं, BJP के पेशा में नहीं, बराबर हम करते हैं ऐसा, बराबर हम करते हैं ऐसा। ये हमारे हमारे पार्टी के यही रिवाज है। BJP पार्टी सिर्फ हिंदू लोगों को पार्टी मान के चलते हैं, हम हिंदुस्तानियों को पार्टी मान के चलते हैं। हमारा नतीजा जो भी हो, हम अपना नीति से, अपना नियत से कभी नहीं हटते।
सर। शीर्ष नेतृत्व।
BJP पार्टी जरूर ध्रुवीकरण करने की हर तरीके की कोशिश करेंगे, लेकिन हमें भी ये ध्रुवीकरण को रोकने के लिए हर कदम उठाना चाहिए। यही हम कर रहे हैं और ये करते करते हम धीरे धीरे कामयाबी की मुकाम पर अभी जाने लगे हैं।